स्वामी जी मेरा प्रस्ण ये था जो कि गायत्री मंत्र का जाप महिला कर सकता है या नहीं बहुत बढ़ियां प्रस्ण एक बर जोड़ता अतालियां बैट चाहिए बैट चाहिए गायत्री मंत्र का जाप महिला कर सकती है या नहीं ये कुछ दिनों से बिवाद चल रहा है कुछ लोगों ने कहना शुरू कर दिया है कि महिलाओं को गैतरी मंतर का जाप नहीं करना चाहिए क्यों? क्योंकि वो वेद का मंतर है और इस्तरियों का उपनेयन संसकार नहीं होता है यानि जनेव संसकार नहीं होता है लेकिन इस्त्रियों का उपने एंसन्सकार ही नहीं होगा यानि कि महिलाओं को जाप करने का अधिकार नहीं प्राप्त है ये बात है न यहीं कह रहे हैं अब सच्चाई पीछे कुछ चलते हैं वैदिक काल में वैदिक काल के जो विदूशी महिलाएं थी वैदिक काल के विदूशी महिलाएं चुकि ये वेद का मंत्र है तो लोग कहते वेद पढ़ने का अधिकार नहीं है लेकिन भारत की स्थिति भारत में कुछ महिलाओं का नाम आपको पता होगा आपके छेत्र की एक महिला थी मंडन मिश्र की पतनी क्या नाम था उनका विदूशी भारती थी भारती वेद विदूशी थी वेदू का टीका तक करने की चमता रखने वाली थी अब दूसरी कोई महिला जिसका नाम आपको पता है जो वेद विदूशी थी काली दास की अर्धांगनी नाम बताईए विद्योत्मा विद्योत्मा वो भी वेद विदूशी थी ठीक है? उसके अलावा और कौन थी? मैत्रिय गारगी अपाला ये सब वेद विदूशी अरुन्धती वेद विदूशी महिलाएं सैकडो वेद विदूशी महिलाएं इसी भारत में रही जिन्होंने वेद का अध्यन किया और इनका उपनेयन संसकार भी होता था प्राचीन काल के मंदिरों में इस्त्रियों की मूर्तियां जो बनी हुई है वहाँ जन्योधारन की हुई इस्त्रियां है जन्योधारन की हुई इस्त्रियां रामायन में इसकी भी चर्चा है कहीं पे कि प्रभू शिरी राम की माता जी कौसल्या जी भी जन्योधारन करती थी और उनके जन्योधारन का कलर रंग गुलाबी था यानि इस्त्रियों को भी उपनेयन संसकार करने का अधिकार था जनेव धारन करने का अधिकार था हमारे प्राचीन ग्रंथ बताते हैं तो आज के बरतमान जो कोई भी अगर कहते हैं धर्माचारे की महिला का उपनेयन संसकार नहीं हो सकता इसका मतलब कि आप प्राचीन ग्यान से अपने आपको दूर करने की कोशिस कर रहे हूँ एक तरफ कहते हो कि पुरुष और महिला बराबर हैं और दूसरे तरफ कहते हो उसको ये ग्यान लेने का अधिकार नहीं है इसका मतलब सबसे बड़ा भेत तो आप ही कर रहे हो और दूसरी सबसे बड़ी बात जनेव सिर्फ कर्म कांड के लिए नहीं पहना जाता है जनेव जब दिर्ग संका लगु संका के समय कान में लपेटा जाता है तो मस्टिश्क का एक रस निकलता है जो लगुसंका के माध्यम से सरीर से बाहर निकल सकता है उसी रस को रोकने के लिए कान को दबा दिया जाता है कान के नसों को दबा दिया जाता है इसलिए जन्यों संसकार किया जाता है वो एक वैग्यानिक शरीर के कल्यान मस्षिश के कल्यान के लिए है वो सिर्फ एक धागा नहीं है बहुत गहरा रहसे है तो जन्यों संसकार प्रतेक वैप्ति का होना चाहिए प्रतेक इस्तिरी में गायत्री मंत्र का परचार करने वाले कौन है किसने बताया गायत्री मंत्र के बारे में भारत में कौन है वो अचारे श्रीराम सर्मा सांती कुझ के संस्थापक सांती कुझ के संस्थापक है ना तो सांती कुझ के संस्थापक जब अचारे श्री राम सर्मा जी थे तो उस गुरु वर ने पूरे देश-बिदेश में भारत से लेके गली-गली में यग्ये करवाया सांतिकुंच के तरफ से और गैत्री का ही मंत्र दिख्षा के रूप में सभी को देते थे और उन्होंने जो दिख्षा दी है और गैत्री मंत्र के रहे हो कि जो हमारे गुरुवर थे अचारे शिरी राम सर्मा जी अचारे वो वेद नहीं पढ़े थे वो नियम कानून नहीं जानते थे क्या उनको नहीं पता था कि इस्तरियों को नहीं पढ़ना चाहिए अगर उनको पता था तो इस्तरियों को उन्होंने मंतर क्यों दिया औ कहानी मैं बता रहा हूं कि सच्चाई क्या है इस पूरे खेल के पीछे इस वक्तव्य के पीछे का राज्य आप समझ लो आपको बात समझ में आ जाएगी सडेंतर क्या चल रहा है लाखो करोडो महिलाएं पुरुश आज फॉलो करते हैं सांति कुछ को लाखो करोडो लाखो कर प्रमाचारे है न यह चाहते हैं कि उधर से तूटेंगे तो हमारे पास आएंगे हमारे number of followers बढ़ेंगे हमारे अनुयाई बढ़ेंगे तो जो काम कर रहे हैं पहले उसको छुड़ा दो पहले उसको बदनाम कर दो पहले बोलना शुरू कर दो कि भाई नहीं गायतरी मंत्र अचानक कौन सा तुम्हारे उपर पहाड़े तूट पड़ा है कि गायतरी मंत्र इस्तिरिया नहीं पड़ सकते हैं यह अपने रटना शुरू कर दिया इसकूलों में कॉलेजों में बच्चों को पढ़ाया जा रहा है मरीज इसे धर्म के लोग पंत्र के लोग भारती हिंदूओं को अपने पंत्र में मिला रहे हैं उसी तरीके से भरहमफिर से पैदार रहे तो यहां抓 नि कि गायतरी मंत्र जैसे पड़े युग पूरुष के काम को धोने की कोशिस कर रहे हैं यानि अचारे सर्मा जी ने जो लाको करोडों का जो अभियान तयार किया पूरे बिश्व भर में उस गायतरी पीठ के कारे को धुमिल करना चाहते हैं तो याद रखिएगा आज आप किसी युग पूरुष के का कारे को धुमिल करने की कुशिस कर रहे हो कलाप के कारे को भी कोई दूसरा आएगा धुमिल करके चला जाएगा है ना तो कहीं कोई भेद नहीं है बिलकुल पढ़िये खुब जम के पढ़िये इस्त्रियों को पढ़ने का पूरा अधिकार है कोई दिक्कत नहीं है